हेलो फ्रेंड्स, यदि आप प्रेग्नेंट हैं और आपके कमर में और बैक में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो आप काफ़ी ज़्यादा परेशान होंगे और आप कहते होंगे हाँ ये प्रेगनेंसी कब ख़त्म होगी, कब मैं आराम से अपनी नॉर्मल लाइफ जी पाऊँगी। तो बिल्कुल परेशान ना होइए। मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको कमर दर्द से छुटकारा पाने के उपाय बताने जा रही हूँ, जिसमें दवाइयाँ कम और घरेलू नुस्खे ज़्यादा हैं। तो बने रहिए मेरे साथ इस पूरे वीडियो में। तो सबसे पहले जानेंगे कि कमर दर्द आखिर प्रेगनेंसी में होता क्यों है। तो कमर दर्द होने का सबसे कॉमन कारण है कि बॉडी का आपका जो पोस्चर है वो बदल जाता है, यानी कि आपका जो रीढ़ की हड्डी का जो कर्वेचर है वो थोड़ा सा और बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपको इस तरीके से हाथ लगाकर चलना पड़ता है, क्योंकि आपकी कमर को आपको सपोर्ट करना पड़ता है। क्योंकि आपका जैसे ही टमी आगे निकलता है तो आपकी बॉडी का जो ग्रेविटी पॉइंट है वो शिफ्ट हो जाता है, जिसकी वजह से कमर में कर्व बढ़ता है और उस ग्रेविटी पॉइंट का जो शिफ्ट हुआ है उसको एडजस्ट करने के लिए। तो दिस इज़ अ लाइक आप ये बोल सकते हैं कि फिजियोलॉजिकल सिस्टम और the mechanical balance of your body, कि आपकी बॉडी के बैलेंस को बनाए रखने के लिए भगवान ने इसको इस तरीके से कर्वेचर को उस टाइम बढ़ा देता है ताकि आप गिरे नहीं और आराम से चल पाएँ। दूसरा कॉमन प्रॉब्लम होता है कि आपके जैसे ही प्रेगनेंसी में टमी का साइज़ बढ़ता है तो वज़न बढ़ जाता है, जिसकी वजह से भी आपको चलने फिरने में दिक्कत आती है और उठने बैठने में भी दिक्कत आती है और ऑल्टर्ड पोजीशन के कारण कमर दर्द और पीठ का दर्द होने लगता है। तीसरा कारण होता है कि बच्चा जब बॉडी के अंदर ग्रो कर रहा होता है तो बच्चे की जो हड्डियां विकसित होती है उसके लिए हमें कैल्शियम और विटामिन डी की रिक्वायरमेंट होती है और ये सारी सप्लाई मदर के ब्लड से ही जाती है, यानी कि आपके पास जितना कैल्शियम है उसी में से आप बच्चे को भी शेयर कर रहे हैं। और यदि आप कैल्शियम का सप्लीमेंट नहीं ले रहे हैं तो फिर आपके पास ऑलरेडी कमी है और उस कमी में से आप बच्चे को सप्लाई कर रहे हैं, तो यानी आप बिल्कुल नेगेटिव में चले जाते हैं, जिससे कि आपकी हड्डियां खोखली हो जाती हैं, जिसको ऑस्टियोपोरोसिस कहा जाता है। और उसकी वजह से आपके जो लंबर रीजन का, यानी कि जो वर्टिब्राज होते हैं, जो रीढ़ की हड्डी की जो हड्डियां होती हैं छोटी-छोटी, उनके अंदर भी कैल्शियम डिपॉजिशन कम हो जाता है और वो कमज़ोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपको कमर में दर्द रहने लगता है। तो ऐसी स्थिति में आप अपने डॉक्टर की सलाह से आगे का ट्रीटमेंट ज़रूर लीजिए। चौथा कारण हो सकता है कि आप धूप में ज़्यादा नहीं रहती हो, इंडोर ज़्यादा काम करती हो, तो विटामिन डी की कमी हो सकती है और दूध अगर कम लेती होंगी तो भी विटामिन डी की कमी हो सकती है। तो कैल्शियम के साथ साथ हमें विटामिन डी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि विटामिन डी एक हार्मोन है जिसकी वजह से कैल्शियम का बोन के अंदर डिपॉजिशन होता है। तो यदि शरीर में विटामिन डी की कमी है तो कैल्शियम का यूटिलाइजेशन नहीं हो पाएगा और उसके कारण फिर आपकी मांसपेशियों में और रीढ़ की हड्डी में और बाकी हड्डियों में भी दर्द बना रहेगा, जिसकी वजह से आपको कमर दर्द तो सबसे पहले प्रेसिपिटेट होता है। चौथा कारण हो सकता है कि आपका जो बैठने का बॉडी का जो पोस्चर है वो आपका सही नहीं हो, क्योंकि कई बार आप बैंक के अंदर काम कर रही हैं या कोई आपका सिटिंग जॉब है या आपका बहुत लंबा खड़े रहने का काम है, उसकी वजह से सिटिंग पोस्चर एबनॉर्मल होने के कारण भी बैक में पेन होता है। तो आप जब भी सिटिंग पोस्चर आप बैठें तो आप पूरा इरेक्ट होके बैठें, यानी कि आपका 90 डिग्री पर एंगल पे कमर सीधा रहना चाहिए और बैक को सपोर्ट करने के लिए जो कर्वेचर वाले सपोर्ट आते हैं, बैक सपोर्ट आते हैं जो चेयर पर एडजस्ट किए जाते हैं, वो आपको यूज़ करने चाहिए, जिससे कि आप बैक एकदम सपोर्टेड रहे और आप प्रॉपर बैठकर डेस्क पे इस तरीके से 90 डिग्री के पोजीशन पर बैठकर आप काम कर सकें, जिससे कि आपको झुकना ना पड़े और आपकी कमर और रीढ़ की हड्डी का कर्व प्रॉपर सपोर्टेड रहे। इसके साथ ही यदि आपका लंबा खड़े रहने का काम है तो भी आपको दो घंटे के अंदर एटलीस्ट एक बार बैठकर रेस्ट करना चाहिए, जिससे कि आपके पैरों का ब्लड का सर्कुलेशन भी मेंटेन रहेगा। और जब भी आप बैठे तो पैरों को ऊपर करके बैठिए और रिलैक्स होकर कमर को सपोर्ट देते हुए बैठिए, जिससे कि बैक का स्ट्रेन कम होगा और शाम को जाकर या पूरे दिन के एंड में जाके आपको कमर दर्द नहीं होगा। और जब भी आप रात को सोते हैं तो आपका जो मैट्रेस है यदि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, जिसकी वजह से आपके कमर को सपोर्ट प्रॉपर नहीं मिल पा रहा, तो वो भी कमर दर्द का कारण होता है। तो आप जो मैट्रेस यूज़ कर रहे हैं वो प्रॉपर सपोर्टिव मैट्रेस होना चाहिए, जिसकी वजह से आप कमर को सपोर्ट करने के साथ प्रॉपर नींद ले पाएँ। क्योंकि यदि नींद प्रॉपर नहीं आती है तो बॉडी में मांसपेशियों में अकड़न आती है, यानी कि स्पाज्म आता है, और वो भी एक कमर दर्द का कारण बन जाता है। कई बार आप झुकने का पोस्चर आपका ठीक नहीं होता कि आप सीधा झुक के आप लेते हैं, तो आपको बैठ के उठाना चाहिए, आपकी कमर को सपोर्टेड रखना चाहिए, और आपको फिर भी लगता है तो आप बेल्ट का इस्तेमाल भी कर सकती हैं। लेकिन टमी का साइज़ इतना बड़ा होता है तो बेल्ट का इस्तेमाल प्रॉपर नहीं हो सकता, इसलिए आपको अपना पोस्चर ही ठीक रखना पड़ेगा। यदि आपको रेगुलरली कमर में दर्द रहता है तो हम जो अब आपको कुछ उपाय बताने जा रहे हैं उन पर आप थोड़ा सा ध्यान दे सकती हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि खाने के अंदर कैल्शियम ऐड करना। कैल्शियम हमारा दूध और दूध से बनी हुई चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा होता है, यानी कि दूध है, दही है, छाछ है, पनीर है, चीज़ है, इन सब चीज़ों में कैल्शियम काफ़ी मात्रा में होता है। और इसके साथ ही डॉक्टर जब प्रिस्क्राइब करते हैं तो कैल्शियम की गोली ज़रूर प्रिस्क्राइब करते हैं, तो वो ज़रूर एक गोली आप रोज़ की ले लीजिए, और अगर दर्द ज़्यादा है तो सुबह शाम दो गोलियाँ भी ली जा सकती है। दूसरा विटामिन डी लेना, तो विटामिन डी या तो हमें सनलाइट से मिलता है और या गोलियों से मिलता है। यदि विटामिन डी का लेवल आपने चेक कराया और आपको कम आ रहा है तो आप वैसे तो हफ्ते में एक बार की गोली हम लोग देते हैं, लेकिन यदि लेवल कम आ रहे हैं तो हफ्ते में दो बार या तीन बार भी इस गोली को लिया जा सकता है, जिससे कि एक बार आपके लेवल्स कंप्लीट हो जाए और उसके बाद फिर आप हफ्ते में एक बार लेती रहें। तीसरा, आप धूप में बराबर बैठती रहें, सन एक्सपोजर अगर आप करती हैं तो definitely vitamin D naturally synthesise होगा बॉडी के अंदर, जो कि बहुत ज़्यादा काम करेगा। इसके अलावा आप योगा और मेडिटेशन कर सकते हैं। जब भी आप योगा करेंगे तो बैक वाली एक्सरसाइजेज आप ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि बैक मसल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, जिसमें कि एक तो कैट काउ पोज आता है, इसके अलावा सुमो पोज आता है, और भी कई सारे पोज आते हैं कि जो आप हमारे योगा वाले वीडियो में जाके देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यदि आप अपने बैक की एक्सरसाइजेस पे ध्यान देते हैं तो डेफिनेटली आपका पेल्विक गर्डल और बैक यानी कि जो वर्टिब्रा है वो स्ट्रांग बनेंगे और बैक के मसल्स स्ट्रांग होंगे तो डेफिनेटली कमर में दर्द नहीं होगा। इसके साथ ही साथ यदि आप हरी सब्जियां वगैरह ऐड कर लेती हैं और फ्रूट्स ऐड करती हैं तो आपको एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन्स के लेवल भी प्रॉपर मिलते रहेंगे, जिससे भी बैकएक नहीं होगा। और यदि आप उठते बैठते समय आप पोस्चर का ध्यान रखेंगी तो भी बैकएक को कंट्रोल किया जा सकता है। और जब आप सिटिंग पोजीशन पर हैं तो आप बैक को सपोर्ट करने वाले तकिए का प्रॉपर इस्तेमाल कीजिए, जिससे कि आपको कमर में दर्द नहीं होगा।
और रात को लेटते समय प्रॉपर मैट्रेस का आप यूज़ कीजिए। तो मैं समझती हूँ कि इन सारे तरीक़ों से आप कमर दर्द को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। और उसके बाद भी यदि आपको दर्द रहता है तो कुछ ऐसे ऑयल आते हैं जिसकी आप मसाज कर सकते हैं जो कि प्रेगनेंसी में सेफ़ होते हैं, क्योंकि जो कमर दर्द के जो नॉर्मल पेन किलर्स होते हैं वो हम सजेस्ट नहीं करते, क्योंकि अगर गोली आप रेगुलरली खाते हैं तो बच्चे में पानी की कमी हो सकती है। इसलिए दर्द नाशक गोलियां यानी कि जो पेन किलर्स होते हैं, जो एनसेड्स होते हैं, वो नहीं लेने होते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप पीसीएम यानी कि पैरासीटामोल गोली आप ले सकते हैं, वो फिर भी सेफ़ है। बाकी अदर और कोई गोली आपको नहीं लेनी चाहिए। और ज़्यादा ही दर्द लगता है तो आप स्प्रे आते हैं और जो जेल आते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप हीटिंग पैड यूज़ कर सकते हैं और आ, मसाज हल्की सी बॉडी पे रब करवा सकते हैं, बट बहुत ज़्यादा सिवियरली आपको कुछ नहीं करना होता है। इससे रिलेटेड यदि और कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।